हलो दोस्तों आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल ग्यान की बात मोटिवेशनल आज हम बात करेंगे अपने गुस्से को शांत कैसे करें उसके बारे में जानेंगे किसी भी भावना को जगुष से ज़्यादा जाहिर करना भी नुकसान दायक हो सकता है इनी भावनाओं में से एक है गुस्सा कुध या गुस्सा इंसान का शत्रू होता है अकसर लोग बहुत अधिक कुध में बहुत कुछ कह जाते हैं जिसे बाद में पस्ताना पड़ता है अच्छे रिष्टों को गुस्सा खराब करता है कुध में व्यक्ति की सोचना समझने की शक्ती खतम हो जाती है आज हम बात करेंगे कुध यानि गुस्से को कैसे शांत किया जा सके गुस्से में गलत बात कहने से बहतर है कि बहुत अधिक कुध आने पर चुप रहें या शांत हो जाएं जब हम कुछ बोलेंगे ही नहीं तो विवात की स्तिती आएगी नहीं चुप गेने से गलत शब नहीं निकलेंगे बहुत अधिक गोद आए तो उस जगे से हट जाए जगे बदलने से मन शांत होता है गार्डन, बालकनी या घर की च्छत पर अकेले फ्रेश हवा में गहरी सांस लें और गुस्ता शांत करें ध्यान दूसरे मैत्वपून कारे में लगाएं आपका अपना पसंदीदा गाना या म्यूजिक सुने कुछ ऐसा करें जो आपको करना बहुत पसंद है थोड़ी देर जाकर लेट जाएं और आखे बंद करके गिलेक्स करें इससे भी आपको गुस्ते में गाहत मिलेगी किसी मंदिर में जाकर भगवान के दर्शन करें वहाँ कुछ देर बैट जाएं दोस्तों मैंने आपको कुछ आसान तरीके बताएं जिससे गुस्ता शांत हो जाएं और गुस्ता शांत किया जा सकें जातर लोग आजकल गुस्ते में बहुत कुछ कह जाते हैं कर जाते हैं इसी वज़े से मैंने इस वीडियो को बनाया है मेरा वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताएएगा वीडियो लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें बेल आइकन दबाना ना भूले जिससे मेरा कोई भी नया वीडियो आए तो उसका नोटिफिकेशन आपको जब मिल जाए धन्यवाद